ई शिक्षा एजुकेशन में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि H5 tools का प्रयोग करते हुए हम question set का निर्माण शॉर्टकट तरीके से कैसे करेंगे और कैसे हम एक शानदार e-content बनाएंगे। तो आओ चले सीखे नए तरीके से question set का निर्माण करना। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने H5P में कई interactive e-content बनाए हैं, तो उसी को हम आगे बढ़ते हुए आज हम दूसरे तरीके से सीखेंगे question set tools के अंदर कि कैसे हम शानदार quiz बना सकते हैं। तो इसके लिए हम फिर आपके स्क्रीन में दिखाई दे रहा है lumi. lumi एक interactive टूल है जो H5P को सपोर्ट करता है और इसके आधार पर हम आसानी से e-content बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने पहले ही इसको खोल लिया है H5P editor को। यहाँ पे जैसे हम इसको स्टार्ट करेंगे तो ये दो ऑप्शन आपके पास आ रहे हैं, क्योंकि हम दोबारा से कोई ई e-content नया तैयार करेंगे तो हम इसको प्लस के चिन्ह को क्लिक कर लेंगे। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि H5P के यहाँ पे कंटेंट्स दिए हुए हैं, बहुत सारे कंटेंट दिए हुए हैं। तो हम यहाँ में से उसी question set को ले लेते हैं जो मैंने पूर्व में भी आपको बना के दिखाया था। अब हम इसको दूसरे तरीके से बनाएंगे। तो जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो इसका एक इंटरफेस यहाँ पे खुल जाएगा, जैसे आपने पहले भी किया था। तो ये व्यू मोड है और ये एडिट मोड है। तो यहाँ पर हम फाइल लिखेंगे। तो आज मैंने पहले से ही एक डेटा फाइल तैयार कर रखी है ताकि मुझे quiz बनाने में आसानी हो और मैं तुरंत उसको बना दूं और पब्लिश कर दूं। तो इसके लिए मैंने वर्ड फाइल में एक ये डेटा फाइल पहले से तैयार कर रखी है, इसमें सारे क्वेश्चंस और उसके आंसर्स हैं। तो सबसे पहले मुझे जो टाइटल लिखना है मैं उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैंने उसको सेलेक्ट करा, यहाँ से कॉपी करके हम यहाँ पर उसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे मैंने उसको पेस्ट कर दिया है। इसके बाद इसमें आ रहा है कक्षा 12 का है ये, तो इसको फिर हम यहाँ आगे और करेंगे, एक गैप देके कक्षा 12। उसके बाद पाठ का नाम 3 मुद्रा और बैंकिंग, इसको हम इसके आगे लिख देंगे। तो आपने देखा कि हमने पूरा इसको लिख दिया है कि ये क्या विषय है, कौन सी क्लास के लिए हम e-content बना रहे हैं और पार्ट का नाम क्या है। ठीक है, अब हम यहाँ पर वही पासिंग मार्क्स वही रखा है, डिफ़ॉल्ट डॉट्स वही रखा है, और यहाँ पर हम क्वेश्चन सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। तो डिफ़ॉल्ट इसमें पहला सेलेक्ट है, तो आप यहाँ पे जैसे मल्टीपल चॉइस कर सकते हैं, लेकिन हमें ये कुछ नहीं करना है। इसके आधार पर हमने पूर्व में वीडियो बनाया था, हमने डिफ़ॉल्ट के आधार पर पहले पूर्व में वीडियो बनाया था कि किस प्रकार हम क्वेश्चंस को यहाँ पे लिख के और उनका आसानी से क्विज बना सकते हैं। लेकिन आज हम जो नए तरीके से सीखेंगे उसमें आपको लिखना नहीं है, केवल कॉपी करना है। तो इसको बोलेंगे टेक्सुअल। तो इसको जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे एक उदाहरण दिया हुआ है कि आप इस तरह क्वेश्चन लिखेंगे और जो उसका आंसर होगा, विकल्प जिसे बोलेगा, उसके पहले स्टार लगा देंगे। देखिए यहाँ पे स्टार लगा, एक स्टार लगा देंगे तो उससे आपका आंसर वो उसको सिलेक्ट कर लेगा। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो मेरे ये दे रखे हैं, मैंने भी इसी आधार पे अपनी एक फ़ाइल तैयार कर रखी है, ये वाली सारी क्वेश्चंस, इसमें जो आंसर है उससे पहले मैंने उनमें स्टार लगा रखे हैं। देखिए सारे ये स्टार लगा रखे हैं। तो लगभग ये बीस क्वेश्चंस हैं, बीस या दस क्वेश्चंस होंगे। इसको अब हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और वहाँ पेस्ट कर देंगे। तो मैं यहाँ से इसको सारा सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये मैंने यहाँ से सेलेक्ट करा, कंट्रोल सी करके। अब हम यहाँ आएंगे, यहाँ पर आके हम इसको हटा के और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो आपने देखा कि जो मैंने वहाँ पे क्लिक किया था वो यहाँ पर आ गया है, लेकिन यहाँ पर एकदम मिक्स हो रहा है, तो इसको हम थोड़ा थोड़ा स्पेस दे देंगे। पहला क्वेश्चन हो गया यहाँ पे, इसको हमने इतना स्पेस दे दिया। दूसरा क्वेश्चन को हमने भी इतना स्पेस दे दिया, इसको भी हमने स्पेस दे दिया। हर क्वेश्चन के आंसर के बाद आप थोड़ा थोड़ा स्पेस देंगे। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि मैं लगातार फाइल को यहाँ एडिट कर रहा हूँ। आप यहाँ पे डायरेक्ट लिख भी सकते हैं, अगर आप की स्पीड अच्छी है आप यहाँ पे लिख सकते हैं, नहीं तो आप जैसे मैंने बताया तरीका, ये सबसे आसान तरीका है कि फ़ाइल आप पहले से बना लें और उसके बाद आप उसको यहाँ पर पेस्ट कर दें। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि पूरी फाइल बन चुकी है, ये क्वेश्चंस यहाँ पर आ चुके हैं और यहाँ पे हमने स्टार लगा दिए हैं। ठीक है, अब हम नीचे आएंगे और यहाँ पर आने के बाद हम उसको यहाँ पर फाइल को सेव कर लेंगे। जैसे हम यहाँ पे आएंगे, फाइल सेव करने से पहले हम इसका प्रीव्यू देख लेते हैं कि किस प्रकार की फाइल हमारी बनी है। तो व्यू करके हम देख लेते हैं। तो ये देखिए एक ही झटके में हमारे ये सारे दस क्वेश्चन तैयार हो गए, जो कि मैं एक एक करके लिखता, फिर चार आंसर लिखता, फिर उनका आंसर का विकल्प चुनता, तो वो प्रक्रिया बहुत लंबी हो जाती। तो देखो कितने आसान तरीके से हमने आज यहाँ क्विज बनाया। इसको हम चेक कर लेते हैं एक बार आंसर। जैसे ये पहले वाले का हमने ले लिया, जैसे विनिमय, फिर दूसरे का हम कोई भी आंसर लगा लेते हैं। मैं स्पीड में चेक कर रहा हूँ, यहाँ पर कोई सही गलत हो सकता है, तो हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं अपने आंसर्स। तो आपने देखा कि कितने आसान तरीके से ये हो गया है काम हमारा, और ये हमारा रिजल्ट भी आ गया कि दो सही हुए, सोल्यूशन भी हम यहाँ पे चेक कर लेंगे। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि कितने आसानी से हमने ये quiz तैयार करा है। अब हमें इसे सेव करना होगा, तो हम इसके लिए क्या करेंगे, हम इसमें यहाँ पे जाएंगे व्यू मोड में, यहीं पे फाइल आ जाता है lumi में, यहाँ पर तो यहीं पे ऑप्शन आता है, ये फाइल है। फाइल को जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये आएगा सेव। तो इसको क्लिक जैसे आप करेंगे तो ये पूछेगा कहाँ पे आपको फाइल को सेव करना है। तो हम इसको डेस्कटॉप पे या डाउनलोड पे कहीं पे भी सेव कर सकते हैं। तो सपोज मैं इसको डाउनलोड फोल्डर पे सेव कर रहा हूँ। ये फाइल का नाम है, क्योंकि जो टाइटल हमारा उसी को ये फाइल नेम ले लेता है। आप इसको एडिट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आके हम इसको सेव कर लेते हैं, तो ये हमारी फाइल सेव हो गई है। तो इसको हम यहाँ पे देखिए मैसेज भी आ गया। लेकिन ये फाइल हमारी ऐसी फाइल है जिस जो केवल H5P apps में या उनकी एप्लीकेशन में ही रन होगी। तो इस फाइल को अगर आप चाहते हैं कि हर एक प्लेटफॉर्म पे ये रन हो जाए, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फाइल को एक्सपोर्ट करेंगे। तो दूसरा आइकन ये आ रहा है एक्सपोर्ट। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे ये पूछेगा all in one H T M L file, ठीक है। और इसको करेंगे तो ये सर्वल मीडिया फाइल्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो और ये S C O R M package के अनुसार, तो हम इसको ले लेते हैं डिफ़ॉल्ट, ताकि ये सभी पे रन हो जाए आसानी। तो इसको हम एक्सपोर्ट नाउ कर देंगे। जैसे आप एक्सपोर्ट नाउ करेंगे तो ये फिर पूछेगा कि फाइल को हम दोबारा सेव करेंगे इसमें। और आप देख रहे हैं इसका एक्सटेंशन यहाँ पर जो H5P की जगह क्या आ गया है, एच टी एम एल आ गया है। तो अब हम इसको फिर कहीं पे सेव कर सकते हैं, डाउनलोड फोल्डर पे हम इसको क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे देख रहे हैं all in one H T M L file यहाँ पर आ गया है। तो अब इसको हम एक्सपोर्ट कर लेते हैं यहाँ से, और ये आपकी वहाँ पर सेव हो गई है फाइल। अब वहाँ पे सेव होने के बाद आपको मैं रन करके दिखाऊंगा कि फाइल वो कैसे प्ले होगी। तो देखा आपने कि H5P और ये lumi जो इसका एडिटर है, कितने आसानी से आप e-content बना सकते हैं और उसको आसानी से प्ले भी कर सकते हैं। अब हम उस फाइल को यहाँ पर प्ले करके आपको दिखाएंगे।
तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और आपने हमने जो फाइल सेव करी थी वो यहाँ पे डाउनलोड में करी थी, तो इसको मैं क्लिक करता हूँ। तो आपने देखेंगे कि हमने दो फाइल बनाई, एक तो हमारी H5P की फ़ाइल है और दूसरी हमारी HTML की फ़ाइल है। अब मैं यहाँ पे जैसे इसको क्लिक करूँगा तो ये फाइल ऑटोमेटिकली हमारे जो ब्राउज़र होगा, डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र, उसमें रन हो जाएगी। तो ये देखिए ये फाइल यहाँ पे रन हो गई आसानी से। तो ऐसे में कोई भी दिक्कत नहीं आती, इस फाइल को आप आसानी से कहीं भी शेयर कर सकते हैं, किसी भी सोशल मीडिया पे शेयर कर सकते हैं, कोई भी ब्राउज़र में आसानी से आप इसको शेयर कर सकते हैं। तो आपने देखा कि आज हमने lumi के मदद से question set के अंतर्गत दूसरे तरीके से क्विज बनाना सीखा। तो मेरे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में आप और भी अच्छे अच्छे e-content कैसे तैयार किए जाते हैं H5 के माध्यम से, उसके बारे में बना।